Hi everyone, welcome to my channel, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ तेकूख फैन फिक्शन, तो चलिए इस कहाने को शुरुकाते हूँ, त्याग मन में कहते है, Thank God मैं यहाँ से नहीं भागा, बरना मैं फक्रा जाता, मुझे यहाँ से भागने में बहुत तकलिफ होता, यहाँ पर इ उन लोग की बातों को सुन लिया, जो जनकु के बार में बोड रहे थे, अगर मैं यहाँ से भागनी के कोशिश करता और मैं पक्रा जाता, तो वो मुझे मार ही डालता, गया पर सब लोग उसको जानते हैं, जनकु कहते हैं, मुझे एकिन नहीं हो रहा है, तुम यहाँ से न नहीं भागे, लेकिन क्यों, मैं तुम से पूछना जो चाहता हूं, लेकिन नहीं पूछ साकता हूं, जनकु कुंक, आफ त्याग को ही घूरे जा रहे थे, त्याग जनकु को हक कर लेते हैं, जनकु कुक शौक हो जाते हैं, जनकु क्या लगजहों, आचनक तुमने मुझे लगा मैं आपको खोने वाला हूँ जनकु कहते है ऐसा क्यों लगा आके मैं तुम्हारे पास ही हूँ मैं तुम्हें छोड़का कही नहीं जाने वाला हूँ क्या तुम मुझे छोड़का कही जाने वाले थे क्या त्यान कहते है क्या जनकु कहते है मैं आपको छोड़का कहा जा सकता हो क्योंकि अभी तो आप ही मेरे सब कुछ हो और यूंगी हूं और दादा जी इसके आलावा मेरे बस कोई और नहीं है तो मैं किसके पास जाओंगा जनको कहते है मैं भी बुही सोच रहा था आके तुम किसके पास जा सकते हो त्यान कहते है अब क्या बोलने की कोशिश कर मैं समझ नहीं रहा हो। जनकों कहते हैं कुछ नहीं। तुम मुझे शुरकार जाने के बार में कभी सोचना भी मत। क्योंकि तुम कहीं पर भी जाओगे। मैं तुम्हें ढूनकार लेकर आओंगा। समझे, त्यान कहते हैं हमें समझ सकता हूँ क्यूंकि आप मुझे लेकर बहुत सोचते हो, आपसे ज़ादा मेरा क्यार कोई और नहीं कर सकते है抓Really मैं आपको बहुत पशन करता हूँ। जनकों कहते हैं क्या सच बोल रहा है? मैं तुम्हारी कौन सी बातों पर भरुसा करूँ? जो तुम अब करने वाले थे, उस बातों पर यह फर, अभी जो तुम बोल रहे हो इस बात पर, त्यांग कहते हैं मैं समझा नहीं, जर्णकूर त्यांग की फेस को टाइटली पाका लेते हैं, तुम मुझसे चाला की करने के बार में सोच रहे थे न, तुम यहां से भागने व कर सकता हो और अगर मैं तुम्हां लिए इतना कुछ कर सकता हो तुम्हीं अगर मेरे साथ चिटिंग करोगे और चाला की कारने की कोशिश करोगे तो मैं तुम्हां साथ क्या कर सकता हो तुम्हें आइडिया भी है त्यांग जंगों को देखा डार जाते हैं क्योंकि जंगों ब जनकुक त्यांग को कहते हैं क्या सूच रहे हो आकर मुझे पता कैसे चल गया त्यांग जनकुक को देखा कहते हैं क्या मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला था मैं भागूं का क्यों जनकुक कहते हैं तुम भागने ही वाले थे लेकिन नहीं भागें क्योंकि तुम्हें डर लगन न हमक घ्र क dobr क realities अका तो तुम में और भागने के कोशिशित है कि युद भी आ पती है I should and wr भी Channel ली असने नहीं है थ्यूमड है बिर भी इस सब झ fake वह रहे हैं जनकू ट्यांक को कहते है मैं पहले से ही सब कुछ जानता हूँ तुम मेरे साथ जो नाटा कर रहे हो अच्छे बनने का और मुझे पर इतना प्यार देखा रहे हो इस सब कुछ नाटा के अगर तुम सचे दिल से इस सब कुछ करते हैं न मुझे बहुत अच्छा लगता लेकिन तुमने मुझे दोका दिया है मैं तुम्हें इसके रहे कभी मार्फ नहीं करने वाला होती है और मैं तुम्हारे साथ अपसे कोई बात नहीं करूँगा तुम चाहोते हैं आसे भाग सकते हो तुमने मेरे भरुसे के साथ खिलवार क्या है मैं सचे दिल से तुम्हारा क्यार करता हूँ तुम्हारे बार में सोचता हूँ तुम्हारे मौम ने तुम्हें मेरे हाथों पर सौप दिया था मैं तब से तुम्हें अपना फैमिली मानने लगा और तुम्हारा क्यार करते करते कब तुम्हारे प्यार में पर गया, मैं भी नहीं जानता हूँ, मैं तुमसे प्यार काने लगा हूँ त्यांग, और तुम होगी, मैं इसा चिरिंग कर रहे थे, मैं तुम्हारे बार में इतना अच्छा सोचता हूँ, लेकिन हमेशा तुम मुझे निराश करते हो, ऐसा क्यों क आप मैं बात तो सुन लीजे, जनकु कहते है, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता हूँ, कि मैं अच्छी तास जानता हूँ, तुम यहांसे भागने वाले थे, तुम उसे प्यार नहीं कहते हो, तुम मेंसार नाटा कर रहे थे, इसी बात का मुझे दुख है, तुम अभी यहांसे चले जाओ मैं तुम्हें शाकल नहीं देखना चाहता हूँ जनकुक त्यांग को यहासे जाने के लिए कहते हैं लेकिन त्यांग वो यहासे हिल भी नहीं रहा था जनकुक कहते हैं क्या हुआ अब तुम जा क्यों नहीं रहे हो तुम तो यहीं चाहते हो न यहासे भागना चाह चलो मैं तुम्हें आज़त कर देता हूँ मैं इतनी दिनों से तुम्हारे बार में सोच रहा था आके तुम इतना वीड जो हो सब लोग तुम्हारा मज़ा कुराता है सब लोग तुम्हारा फाइदा उठाने की कोशिश करते है तुम सब लोगों से डरते हो इसलिए मैं हमेश एक नोचार मिल रहा था और जब तुम बाहर की जिन्देगी में जीने लगोगे तुमें इससे भी बहुत ज़दा तौचार मिलने वाले हैं और बोल्ट को जेलने पढ़ेंगे क्या तुम उसको सह सकोगे। अगर तुम्हें इस जगह से भागने में खुशी मिलते है और तुम कहीं और जगह खुश रहते हो तो मुझसे ज़दा खुश और कोई नहीं होगा त्यांग तुम्हें जहा जाना है तुम जा सकते हो और यह लोगे कर इसमें बहुत साई पैसे है तुम अपनी लाइब को अच्छी तया से जी सकते हो तुम्हें कोई काम नहीं करने परेंगे त्यान केते हैं मुझे नहीं चाहिए मैं यहांसे नहीं जाना चाहता हूँ मुझे गल्ती हो गया है मुझे माफ कर दीजे sorry मैंने नहीं सोचा था इस तरह से मुझे लगा कि आप मेरे साथ से अपनी pleasure के लिए यहाँ पर रखा है और आप मेरे use कर रहे हो और कुछ नहीं इसलिए मैं यहांसे भागना चाह रहा था और अपनी life को अपनी तरह से जीना चाह रहा था जनकों कहते हैं हाँ ठीक है यहीं सच है अगर तुम्हें यहीं लगता है मैं कुछ नहीं कहूंगा तुम यहांसे चले जाओ मैं तुम्हें से यहीं तो सब कुछ कर रहा था तुम् मेरे खाने से लेकर मेरे कपड़ों तक बहुत ही अच्छे से मेरा क्या क्या है सौरी मुझे गलती हो गया है ली जॉनकु मुझे यह से मत जाने दो मैं यह से नहीं जाना चाहता हूँ मैं माफिय मांगता हूँ वो जॉनकु के पैर पका कर बैठ जाते है जॉनकु कहते है तु तयांक जन्कुक के पास आशा जाते हैं और कहते हैं नहीं मुझे nets जाना है। जन्कुक तयांक को धाकिन देते हैं और यहांसे चले जाते हैं। त्यांग कहते हैं कहा जा रहे हो मुझे छोड़का मैं यहांसे नहीं जाओंगा लेकिन जनकुक नहीं सुनते हैं वो बार में चले जाते हैं और वो आपा जाका डिन काने लगते हैं जनकुक त्यांग को यहां पर ही छोड़का चले गए हैं त्यांग यहां पर बैठ कर रो र मैंने उनकी प्यार को नहीं देखा और नहीं उनके भापनाओं के बार में सोचा है हमेशा उनकी कुरुता को देखा है मुझसे बहुत बड़ा गलती हो गया है अब मैं क्या करू मेरे पास फोन तो है लेकिन मैं किस से कॉल करू फिर उसको याद आता है मैं यूंगी हूं को करते है यूंगी कहते है क्या हुआ त्यांग पहले मेरी बात सुनो और शांती से सारी बाते कुल कर कहो तुम रो क्यू रहे हो त्यांग कहते है आप मुझे बचा लीजिए मैं मर जाओंगा यूंगी कहते है क्या हुआ पहले मुझे सारी बात बदाओ त्यांग कहते है वो म यूंगी हमं के साथ हो तुम、 जीमीन कहते हैं, उसने मुझे पकरके ले आया, वो तुम्हों तुम्हाई माज़कन न चाहते है, और मैंने उस पर भरॉष का लिया, त्यान कहते है, हाउ उनुने सही कहा, जीमीन कहते है, तुम पहले रोना बंद करो, हम दुबाई आ चुके है, हम दुनों पहली यहाँ पर पहुँच चुके थे, तुम्हें बचाने के लिए, और तुम की जगा पर हो, उस जगा का एड़ेस दो त्यांग लोकेशन सेंट कर देते है, यूंगी, जिमिन को लेकर यहाँ पर पहुँच आते है, और त्यांग को कहते है, क्या वा तुम रो क्यों रहे हो, उसने तुमसत क्या किया, और वो कहा चला गया, त्यांग कहते है, उसने मेरे साथ कुछ नहीं किया, यही तो फरक है, मे मैंने विल्कूल कोशिच भी नहीं किया था, लेकिन उसको पहले से ही पता था, कि मैं आसे भागने वाला हूँ, और इसलिये वो मुझे मौका भी देय रहते भागने का, लेकिन मैं नहीं भाग पाया, क्योंकि मैं भी उससे शायद कही न कही प्याह करने लगा हूँ मुझे इसकी फिलिंग्स की कदर है मैंने इतनी दिनों से उसके साथ रहा लेकिन एक पल के लिए भी उसकी भावनाओं को बहर में नहीं सोचा अब जाकर मुझे पता चला यह आखे बो मेरे लिए इतना ज़़ा वार्ट क्यों थे और बो मुझे हमेशा इस्टोंग करने की बार में सोच रहा था और मैं उसकी हर एक पॉइंट इव्यू को गलत तरीके से देख रहा था जो मुझे नहीं करना चाहिए मेरे पास अब मेरे हजबन के अलबा और कोई नहीं है और यूंगी हूं और ददाजी और जीमिन तुम ही लोग हो जो मेरे अपने हो अब मैं तुम लोगों से मदब मांगता हूँ मुझे उसको दूनने में मदब करो वो मुझे चुनका कहा चला गया मैं नहीं जानता हूँ यूंगी कहते हाँ ठीक है मैं जानता हूँ यहाँ पर आने की बद वो कहा चाह सकते है वो बहुत गुसे में और वो सेर्थ था क्या त्यांग कहते हाँ आपको कैसे पता कि वो कहा पर है यूंगी कहते है, मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, क्योंकि वो मेरे बच्पन की दोस्त है वो दिल के अच्छी है, मैंने तुम से हमेशा से कहा त्यांग लेकिन तुमने कहा, तुम अपने लाइब को और तरही किसे जीना चाहते हो इसलिए मैं तुम्हारा साथ दे रहा था, लेकिन अब अगर तुम चाहते हो, कि तुम उसके साथ रहना चाहते हो, तुम भे ठीक है इसमें भी मैं तुम्हारा साथ दोंगा, जिमिंग कहते है, नहीं, त्यांग उस माफिया के साथ नहीं रहेगा त्यांग का दिमाख खराब हो गया है उस माफिया ने उसको डराया है इसलिए वो इस सब कुछ बोल रहा है त्यांग तुम मेरे साथ चलो यूंगी कहते है जिमिन तुम ऐसे क्यों कर रहे हो तुम देख नहीं रहे हो क्या वो प्यार में है कहें तुम अंधे तो नहीं हो गया हो ना जिमिन कहते है मैं अंधा नहीं हो आओ त्यांग अंधा हो गया है वो उस माफिया की डर से इस सब कुछ कर रहे है त्यांग मेरे साथ चलो उसके हैन पकार कर खीचने लगते है त्यांग कहते है जिमिन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तुम यह इन सारी जमलों में नहीं पारना चाहिए मैं अपनी फैमिली चून चुका हूँ मैं अपने हस्बिन के साथ और दादा जी और यूंगी हूं के साथ खुश हूँ तुम यहाँ पर आने की जरुत नहीं था मैं जानता हूँ तुम मेरे बाय में सोच रहे हो लेकिन मैं अपने हस्बिन के बार में सोच रहे हो यह कि मुझे उनकी फिकर है मैं अपने हस्बिन के पास जाना चाहता हूँ यूंग मुझे लेका चलिये जिमिन कहते है त्यांग तुम सच में पागल हो गया हो त्यांग कहते है जिमिन तुम यहाँ से चले जाओ तुम यहाँ पर नहीं होना चाहिए तुम यहाँ पर क्यों आये हो जिमिन कहते है अब इन सारे बातों को छोड़ो मैं अभी देखना चाहता हो आखिर वो माफिया तुम्हेसे क्या करता है मैं अपने आखों से देखना चाहता हूँ वो तुमसे प्यार काता है या नहीं त्यांग कहते है हाथ ठीक है देख लेना चलो अभी बहुत लेट हो रहा है यूंग मुझे लेका चली है यूंगी जिमिन को और त्यांग को अपने साथ लेका चलते है जंगू के पास जंगू बार में बैटकर वो डिंग कर रहा था वो बहुत जदा डिंग कर चुके है इतने देरों में और वो पुरी तरह से नैशे की हालात में थे उसके आखे लाल हो चुके है और वो नैशे में सिर्फ त्यांग की ही नाम लिये जा रहे थे और रो रहे थे त्यांग जंगू को इस हलत में देखकर उसको बहुत बुरा लगता है और कहते है वो मुझसे इतना पया काता है वो में ले कुछ भी कर सकता है क्या यूंगी कहते है हाँ मैं भी इस बात को मानता हूँ मैंने उसकी आखों में तुम्हारे लिए वो प्यार देखा है जियो प्यार पने किसी के लिए आज तक नहीं देखा अब तुम उसके पास जाओ और उससे बात करो त्यांग कहते हैं मुझे डर लग रहा है अगर वो मुझे से गुसा करेगा तो मैं क्या करूंगा वो बहुती नशा कर चुका है क्या वो मेरी बातों को सुन सकेगा और उसको याद रख पाएगा यूगी कहते है वो तुमसे प्यार काते है वो जितना चाहे डींग क्यों ना कर ले वो तुम्हारी हर एक लफ्स को याद रखेगा जिमिन त्यांग की हैन पकार के रखा था त्यांग जिमिन को कहते है छोड़ दो मुझे मुझे जाने दो जिमिन मैं जज बोल रहा हूँ मैं उसे प्यार काता हूँ और वो मुझे बहुत प्यार काता है मैं उस इंसान से कैसे प्यार ना करो जो मेरे बार में सोचता है मैंने बहुत दिनों के बाद मुझे इतना प्यार काने वाले इंसान से मिला मुझे इसको नहीं चोओना है ब्लीज जीमिन मुझे उनके पास जाने दो जीमिन कहते है अगर तुम्हें लगता है कि इससे जदा प्यार तुम्हें कोई और नहीं कर सकता है तो ठीक है जाओ मैं तुम्हें जाने दे रहा हूँ लेकिन त्याग अगर कभी भी तुम्हें ऐसा लगे कि वो तुम्हें लिए ठीक नहीं है मैं तुम्हे साथ हो, मैं तुम्हें यहाँजा का ले जाओंगा यूगी मुसकर आता है Jamin कहते है, क्या हुआ, तुम मुसकरा क्यों रहे हो यूगी कहते है, तुम मेरे से इस्दासे बात नहीं कर सकते हो आखे मैं भी माफिया हो, तुम्हें मुसे ड़ना चाहिए और तुम उसको बचाओगे एक इस्कूल बॉय तुम क्या कर सकते हो हमारे जैसे माफिया के साथ तुम्हारी हिम्मत की दाथ देने परेंगे जीमिन आखे तुम बहुत ब्रेब हो इस उमर में तुमने अपने दोस को बचाने के बार में सोचा और यहा तक आ गए इसलिए मैं तुमसे ब्याह काता हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाता हूँ प्लीज जीमिन मुझसे शादी कर लो जीमिन कहते है कभी नहीं यूगी कहते है तुम मेरे साथ इतना कट्रूता क्यों देखा रहे हो हाँ क्या तुम भी चाहते हो कि मैं भी ऐसा कुछ करू कि तुम मेरे पस रोते हुए चले आओ जिमिंग कहते हैं मैं ऐसा कभी नहीं करने वाला हूँ त्यां का दिमाग खरब हो गया है मेरा नहीं यूंगी कहते हैं दिमाग खरब होने में टायम नहीं लगता है प्यार कभे भी किसी से भी हो सकता है आके त्यांग को अपनी फिलिंस का पता चल गया बोट जंको की प्यार को मैसुस कर पाया इसलिए वो जंको की प्यार को एकसिप करता है और वो उसी की प्यार के साथ रहना चाते है और आखे मैंने त्यांग की आखों में भी जॉनकुक के लिए प्यार देखा था बहुत पहले ही जब जॉनकुक उसकी बिमारी में उसका लाज कर रहे थे उसका क्यार कर रहे थे लेकिन त्यांग को समझ भी नहीं आया था क्योंकि उस ट्राइम पर जंगुक त्यांग के साथ बहुत ही कुरूल बन रहा था शायद इसलिए अभी मैं तुम्हें साथ इतनी प्यार से बाते कर रहा हूँ शायद तुम्हें समझ में आ जाए लेकिन तुम फिर भी नहीं समझ रहे हो तो क्या कर सकते हैं यहाँ पर जंगुक के पास त्यांग आ जाते हैं और कहते हैं मैं आपके बीना नहीं रह सकता हो आखिर आप ऐसा क्यों कर रहे हो मैं सच में आपसे बहुत प्याक आता हो मुझे रिलाइस हो गया है प्लीज मेरे साथ चलिए हम दोनों अपने घर चले जाते हैं हम दोने बहुत खुश हैंगे मैं आपको छोगा कभी जाने की कोशिच नहीं करूँगा आप प्रॉमिस निकिन जनकों त्यांग की हैं को पीछे धाके देते हैं इस पार्ट को यहाँ पर खतम कर रहे हो निकिस पार्ट का इंटे जा करना और अगद पसंद आया होंगे लाइक कमें शेयर का देना और सब्सक्राइब का देना थैंक यू सो मच पूर वाचिन दिश वीडियो बाई बाई